बिहार के 65 विधायकों को बुद्वार को नया आशियाना मिला CM नितीस कुमार ने इसकाउद गाटन कर विधायकों को चाबी सौब दी लेकिन क्या आप जानते हैं कि विधायकों को मिलने वाला आशियाना कैसा है अगर नहीं जानते तो चलिए हम आपको बताते हैं विधायकों का यानाया बंगला काफी आदुनिक है इसमें गार्ड, ड्राइवर और सर्वेंट के लिए अलग से रूम बनाए गए हैं जो लोग विधायक से मिलने आएंगे उनके बैठने की भी बिवस्ता है साथ ही बंगला में गार्डन और पार्किंग की भी बिवस्ता है वहीं प्रतेक बंगला तीन मंजिला भवन है जिसका निर्माड 3050 वर्ग फीट भूखंड पर किया गया है और कुल निर्मिक शित्र 3693 वर्ग फीट है प्रतेक बंगले के निर्माड पर 93,50,000 रूपए खर्च हुआ है इस प्रकार 65 बंगलों के निर्माड परिसर विकास, HDP, WTP, चाहर दिवारी एवं परिसर के अंदर के पथों के निर्माड आदी पर कुल 71,50,000,000 रूपए खर्च हुआ है प्रतेक बंगले में दो एयर कंडिसनर, चार डबल बेड, दो सेट सोफा, डाइनिंग टेबल एवं कारियाले उपसकर उपलब्द कराया गया है बंगलों के भूतल पर ड्राइन रूम, डाइनिंग रूम, गेश्ट रूम, टॉइलेट सहीट, कारियाले कक्ष, पीये का कक्ष, पेंटरी, कार पार्किंग आदी की सुविदा है पहली मंजिल पर मास्टर बेडरूम टॉयलेट साइथ, दो अलग बेडरूम टॉयलेट साइथ, फैमली लॉज, बालकनी, ओपन टेरस, पूजा रूम और दूसरी मंजिल पर इश्टाफ के लिए दो रूम, किचेन, बाथुरूम तता टॉयलेट है परिसर के सडकों के किनारे और कौमन अस्थलों पर पर्यावरण एवं हरियाली के दिश्टिकोंड से चमपा, फाइकस, गुलमोहर, मोहगनी, आधि के पौदे लगाए गए हैं विदायकों के लिए कुल 243 सेवं विदान पार्षदों के लिए 75 बंगलों का निर्मार किया जाना है इसमें विदान पार्षदों के लिए 55 बंगलों का उद्गाटन नमंबर 2019 में मुख्यमंत्री द्वारा किया गया था जबकि विदान पारसदों के लिए 6, 20 मंगले और विदायकों के लिए 6, 178 मंगलों का निर्मार कारे प्रगति पर है लेकिन उन बच्चों को मैं सलाम करता हूँ कि उन्हें वक्ट पर फायर विग्रेट बुला लिया और आसपास के तमाम बच्चों को और वहां के सामान को बचानी की कोश्च किया और फायर विग्रेट भी वक्ट पर पहुंचा और ये आग बुची आप से निवेदन है कि इस से दूसरों को तकलिफ हो मैदान में जाएं बालग बच्चे जो बड़े हैं वो मैदान में बड़े से बड़े राके टोड़ाएं जो धमागे कर सकते आप धमागे करें लेकिन रास्तों पर और गलियों में सडकों पर आप देख रहें कि बच्चे बड़े-बड़े राके ट पॉलुशन फैल गे जैसे के यह तेवार अजीव गरीब रोष्णी होना चाहिए घर में रोष्णी होने से घर में रूहानी सुकून मिलता है और रौनाख आती है रहमत बरस्ती है यह दीवाली है आप कीवाली को दीवाली के तरीफे से मनाएं गुट एक डिए बेटेवां नद आटेवा ने खुटेखर मारी में अगते कि घर मारीम हो था है… घर मारी में भें नद रुट है… दिल्ली में नगर निगम चुनाओ यानि के MCD इलेक्शन के सुखबुगाट शुरू हो चुकी है इस सुखबुगाट के बाद से आम आदमी पार्टी लगातार साफ सफाई के मुद्दे पर बीजेपी को घेरती दिख रही है मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल ने गुरुवार को गाधिपूर के लैंडफिल में अमिश्या को चीकते हुए घेरा आईए देखते हैं क्या कहा दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल ने अभी अभी मैं ये कोड़े का पहार देख्के आ रहा हूँ बहुत शरम आती है दिल्ली देश की राजधानी है पूरी दुनिया भर से लोग दिल्ली में आते हैं और जब दिल्ली में आते हैं तो क्या देखते हैं कोड़े का पहार दिखते हैं पूरी दुनिया में जब आप जाते हो लंडन जाते हो पैरिस जाते हो तोक्यों जाते हो फलाना डिमका वाशिंग्टन न्यू यॉर्क तो वहाँ पे आपको टूरिस्ट प्लेस दिखाई देती हैं बड़े-बड़े साफ सुथरी चीजे और जब दिल्ली आता है कोई तो उसको यह कुड़े के पहार दिखाई देते हैं भारतिय जंता पार्टी ने 15 साल में दिल्ली के लोगों का सर जुकाने में कोई कसर नी छोड़ी शरम से सर जुक जाता है हम लोगों का कोई रिष्टेदार आए कोई दोस्त आए दूसरी जगे से कोई आए क्या देखता है दिल्ली में के वलिए कूडे के पहाड नहीं है गली गली में चले जाओ चारों तरफ कूडा यी कूडा अंंं नहीं कूडा है कूडे के सिवा इन्होंने पंदरा नहीं आग कूडे और शरम इनको भी आती है अपने कूडे पे आज जब मैं आ रहा था तो रस्ते में रोक लिया, आने नहीं दिया, कहते नहीं देखने नहीं जाओगे क्यों भई, तुम्हारे 15 साल की कार गुजारी तो देखने जाएंगे, हमें शरम नहीं आती, हमारे स्कूल देखने आओ, हमारे अस्पताल देखने आओ, 5 साल में अभी मेरे को पता चला कोई पत्रकार कह रहा था कि राम बिदूरी जी अभी स्कूल देखने जा रहे हैं जाएं देखने हमारे स्कूल देखो, हमारे अस्पताल देखो दिल्ली में अमरीका की राश्टरपती आए उनकी बीवी हमारा स्कूल देखने गई बारत का नाम चाड़ा हुआ बारत का सीना चाड़ा हो गया लोगों का सीना चाड़ा हो गया हमें शरम नहीं आती है अपने काम दिखाने में इनको शरम आती है तो इन्होंने क्या करा कूडे के पहाड के चारों तरों पुलिस लगा दी कोई कुड़े का पहाड देखने ने इनसे बहु बेटियों की रक्षा नहीं होती कुड़े के पहाड की रक्षा कर रहे हैं आप पुलिस लगा के ये लोग बीरो रिपोर्ट फोकस हिंदुस्तान नमस्कार मैं हूं माजस सिद्धी और आप देख रहे हैं फोकस हिंदुस्तान की पहली नजर अब चोरों ने नया तरीखा निकाला है और ये आपको सौधान अलर्ट करने के लिए ये इनफॉर्मिशन आपको दी जा रही है नेशनल क्राइम इंट्लिजेंस एजेंसी की तरफ से याद रखें अभी हातों में LED बल्ब लेकर घरों में देखते हैं बेल बजाते हैं चोर उनके हातों में LED बल्ब दो या तीन या चार बल्ब उनके साथ में होते हैं आपके घर में अगर टेस्ट करना है तो आप इसको फ्री लगा सकते हैं या आपको फ्री दिया जा रहा है अब जैसे वो घर में दाकल होते हैं आपसे मुबाइल लेने के बाद आपके अकाउंट और आपका घर पुरा साफ हो जाता है तो इसके लिए आपको फिर एक बार अलट किया जा रहा है नैशनल क्राइम इंटिलिजन एजनसी की तरफ से ये सूचना आपको दी जा रहे है फोकस हिंदुस्तान मैं हूँ माजस सिद्धी की अलट रहिए और ख्याल रखिए कोई भी अंजान आदमी आपके घर आ सकता है उससे बचें जै हिन हुआ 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 है